हेलो दोस्तों स्वागते आप सभी का मेरे यूटूब चैनल में आप देख रहे हैं सुनेरल टेक पॉइंट आज के स्यूटिम बताऊंगा नैशनल लेवल की एडवांस एक्सल सार्टिफिकेट आपके इस तरीके से प्राप्त कर सकते हैं जो कि सिग्मा गुरूप आफ इंस् चैनल की सार्टिफिकेट आपको मिल जाएगा सार्टिफिकेट प्राप्त करने के लिए आपको ये इरेश्टेशन कर लेना होगा जैसे कि आपको अपना in-mail id टाइप करना है इसी email id में आपको उसकी आपको पून नेंव एंसर आपको an equal sign पे click कर देना है second question which one is not a function in MXXL तो आपको abz click कर देना है मैं आपको बताना चाहूंगा कि question आपको same मिल जाएंगे लेकिन answer आपको उपर नीचे मिल सकते हैं इसलिए आप answer को अपने copy में note करें उसके बाद आप select कर लीजेगा जिसके जरीए आप answer correct select कर पाएंगे question number 5 में पूछा गया है how many seeds are there by default when we create excel file तो आपको 3 पर click कर देना होगा उसके बाद question number 6 में पूछा गया है MXXL use the function when creating a data table तो आपको table पे click कर देना होगा उसके बाद question number 7 में पूछा गया है MXXL which of the following is the absolute call reference तो आपको $8, $1 पे click कर देना होगा question number 8 में आपको पूछा गया है जिसका answer आपको image और shapes पर click कर देना है question number 9 में पूछा गया है can you use if you want to work with one record at a time तो आपको data form पे click कर देना होगा question number 10 में पूछा गया है what does some if function do जिसका answer आपको add of sale value based on condition पे click करने के बाद send me या copy पे click कर लिजिए उसके बाद submit पे click कर देना होगा उसके बाद आपका ये form submit कर लिया जाएगा उसके बाद आप अपना score चेक करने के लिए view score पे click करके अपना score देख सकते हैं से कि मैंने 10 open 10 score कर लिया है certificate download करने के लिए आपको अपना email ID open कर लेना है जो email ID आपने type किया था उस email ID में देख पाएंगे कि आपको certificate send कर दिया गया है जो कि Sigma Institute of Engineering के तरब से आपको certificate send कर दिया गया है जहां पर आप अपना certificate ID भी देख सकते हैं क्योंकि मुझे instant certificate मिल गया था लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि certificate कभी कभी किसी को जल्दी मिल जाता है तो किसी किसी को देड़ से मिलता है या किसी किसी को मिलता ही नहीं तो आप अगले दिन apply कर सकते हैं क्योंकि एक दिन में सिर्फ 100 certificate कि दिस्टिब्यूट किया जाता है तो अगर आपको certificate नहीं मिलता है तो आप अगले दिन apply कर सकते हैं लेकिन जल्दी से apply करें और certificate जल्दी से प्राप्त कर लीचेगा तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया हो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दिजिए और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दिजिए Keep watching Sunil Tech Point